Hi friends, welcome to the desk Deva English spoken class. Friends, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गुजारिश है आपसे कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ठीक है फ्रेंड्स, अगर आप इंग्लिश सीखना चाहते हैं तो फ्रेंड्स मैं बिल्कुल ही स्टार्ट से वीडियो डाले जा रहा हूँ इंग्लिश का, इंग्लिश स्पोकन का। आप अगर इंग्लिश सीखना चाहते हैं, दिल से अगर आपको सीखने की चाहत है तो आप घर पे ही, घर बैठे ही आप दस मिनट रोज़ देखकर आप इंग्लिश बोलना सीख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, मैंने बिल्कुल एक्सप्लेन किया हुआ है, अच्छी तरह से एक्सप्लेन किया हुआ है। एक्सप्लेन करते हुए, अच्छी तरह से समझाते हुए हर टॉपिक को मैंने पढ़ाया है, आप अच्छी तरह से सीख सकते हैं। Okay friends, let's start the class of the day. Friends, आज मैं आपको हैज़ ऐप के सारे इस्तेमाल, कि हैज़ ऐप का हम इस्तेमाल हम कहाँ कहाँ किस तरह के सेंटेंसेस के लिए करते हैं, सिर्फ हैज़ ऐप का एक ही टॉपिक नहीं पढ़ाऊंगा आपको मैं, बल्कि सारे उन सारे टॉपिक को पढ़ा दूंगा आज एक ही वीडियो में, जिसमें हम हैज़ और हैव का इस्तेमाल करते हैं और हैड का इस्तेमाल करते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए फिर शुरू करते हैं। सबसे पहले हम पास वाले सेंटेंसेस के लिए हम देखेंगे कि पास वाले सेंटेंसेस में जिसमें किसी के पास कोई चीज़ होने या रहने का बोध होता है, उसमें हम हैज़ और हैव लगाकर बनाते हैं। जैसे मेरे पास पेन है, उसके पास घर है, उसके पास बंगला है, उन लोगों के पास कार है, तुम्हारे पास हिम्मत नहीं है, उसके पास तेज़ बुद्धि नहीं है। मतलब इस तरह के हम पास वाले सेंटेंसेस में हम हैज़ have का इस्तेमाल करते हैं। बट हैज़ कहाँ लगाते हैं और हैव कहाँ लगाते हैं, तो आई और यू को छोड़कर, आई और यू को छोड़ेंगे, बाकी सभी आई और यू को छोड़ देंगे, बाकी सेंटेंस में इनके अलावे किसी भी एक चीज़ की बात हो, एक चीज़ की, तो एक के लिए हम हैज़ लगाएंगे और एक से ज़्यादा के लिए हैव लगाएंगे। सिंपल फार्मूला है फ्रेंड्स। आई और यू को छोड़ देना। आई और यू में क्या लगता है, तो आई और यू में भी हैव लगता है, have, but ये सिंगुलर नंबर है। यहाँ पर मैं बता रहा हूँ कि आई और यू को छोड़कर किसी भी सेंटेंस में एक सब्जेक्ट की बात की जा रही हो तो उसमें हम हैज़ लगाएंगे और एक से ज़्यादा की बात की जा रही हो तो हैव लगाएंगे। ठीक है, और आई और यू के साथ तो हैव लगता ही है। तो हम एक एक करके सेंटेंस बनाते हैं। जैसे उसके पास गन है, तो उसके पास गन है, तो यहाँ पर ही आएगा, ही आई और यू के अलावे है और वो एक है, इसके लिए यहाँ पर हम हैज़ लगाएंगे क्योंकि एक ही है, he has a gun. ठीक है, उन लोगों के पास कार है, तो उन लोगों के पास दे आ गया। अब इस यहाँ पर ना तो आई है ना यू है, यहाँ पे दे है, यानी एक से ज़्यादा की बात कर रहे हैं हम, तो हैव लग जाएगा, they have a car. ठीक है फ्रेंड्स, इसी तरीके से हम जिस सेंटेंस में भी देखेंगे कि यहाँ सब्जेक्ट, जो सब्जेक्ट होता है उसके पास या उन लोगों के पास, वहाँ पे ही आ रहा है कि दे आ रहा है कि शी आ रहा है, कोई नेम आ रहा है, किसी की भी बात की जा रही हो, अगर वो एक है आई और यू को छोड़ के एक है तो हैज़ लगाएंगे और एक से ज़्यादा है तो हैव लगाएंगे। ठीक है, अभी हैड का इस्तेमाल, हैड का इस्तेमाल ठीक इसी सेंटेंस में है की जगह पर था अगर आ जाएगा, यानी कि पास्ट हो जाएगा। जैसे उसके पास गन था, उसके पास गन थी, तो यहाँ पर हम हैड लगा देंगे बस, और कुछ नहीं, he had a gun. ठीक है फ्रेंड्स, बस सिंपल तरीके से मैं आपको समझाना चाहता हूं कि जो भी सेंटेंस हैज और हैव से बनता है उसका अगर पास्ट हो तो उसमें हम हैड लगाते हैं। ओके फ्रेंड्स, इसका भी उन लोगों के पास कार थी तो they had a car. Okay friends, अभी नेक्स्ट दूसरा हैज और हैव का इस्तेमाल कहाँ करते हैं हम। बेसिक में मैंने आपको हैज टू और have to का इस्तेमाल बताया था। जिस सेंटेंस में, हिंदी के सेंटेंसेस में अंत में वर्ब के बाद ना है, नी है, ने है, या ना पड़ता है, नी पड़ती है, ने पड़ते हैं, ऐसा रहता है, तो वैसे सेंटेंसेस को भी हम हैज़ टू और have to से बनाते हैं, मीन्स उसमें हम हैज़ और हैव का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो हम सेंटेंस बनाते हैं, उसे जाना है या उसे जाना पड़ता है, दोनों एक ही चीज़ हो गया, तो इसको हम बनाएंगे he has, उसके बाद सिर्फ एक चीज़ लगाना है इसमें to, he has to go. उसे जाना पड़ता है तो भी he has to go ही होगा। ओके फ्रेंड्स, मुझे खाना या खाना पकाना पड़ता है या मुझे खाना पकाना है या मुझे खाना पकाना पड़ता है, तो I have to, आई के साथ हैव लगता है इसलिए have to cook. Okay, Raju को काम करना है या करना पड़ता है, तो राजू, राजू क्या हो गया, आई और यू के अलावे है ये, और ये एक ही है। तो मैंने पहले भी बताया था कि आई और यू के अलावे किसी और तीसरी चीज़ की बात की जा रही हो, किसी और चीज़ की बात की जा रही हो और वो एक ही हो, तो वहाँ पर हम हैज़ लगाते हैं, तो Raju has to work. Okay friends, ये हो गया हैज़ have का इस्तेमाल हैज़ टू have to वाले में, मीन्स पढ़ता है, ना पढ़ता है, नहीं पढ़ती है, या ना है, नी है, ने है में ऐसा जब रहे तो उसमें हम हैज़ टू या have to का इस्तेमाल करते हैं, मीन्स हैज़ have उसमें भी लगाते हैं। अभी इसका हम इसमें हम हैड कहाँ लगाएंगे, हैड, तो जैसे उसे जाना था या उसे जाना पड़ता था या उसे जाना पड़ा, अगर ऐसा रहेगा तो हम उसमें हैड, हैज़ और हैव की जगह पर हैड का इस्तेमाल करेंगे, सिंपल। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पर अगर मैं सिर्फ यहाँ पर ये मिटाकर था लिख देता हूँ, यहाँ पर था, तो यहाँ हैज़ मिट जाएगा और सिर्फ हैड आ जाएगा, यहाँ पे सेंटेंस पूरा हो जाएगा, he had to go. इसी तरह से सब में है, हैव और हैज़ हटा के सिर्फ हैड लगा देना है अगर ये पास्ट में रहेगा सेंटेंस तो। ओके फ्रेंड्स, बहुत ही सिंपल है। अभी नेक्स्ट, मैंने आपको टेंस पढ़ाया था, टेंस का वीडियो डाल चुका हूँ मैं। टेंस में past present perfect tense, present perfect tense में भी हैज़ और हैव का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है फ्रेंड्स, और इसमें we three का इस्तेमाल करते हैं। तो उसने खा लिया है, ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का सेंटेंस है, he has eaten, ठीक है। इसमें भी हम हैज़ और हैव का इस्तेमाल करते हैं। तो he has eaten, वे लोग जा चुके हैं तो they have gone, इसमें we three का इस्तेमाल करते हैं। इसके लिए मैं ईटन और गोन ऐसा लिख रहा हूँ क्योंकि वहाँ पे we three का इस्तेमाल होता है। मैंने यह फिल्म देख ली है तो I have I have watched this movie, I have watched this movie. Okay, अगर इसमें हम हैड लगाना चाहेंगे तो हैड कब लगाएंगे? बस सिंपल है कि उसने खा लिया है तो उसने खा लिया था, उसने खा लिया था, बस था लगाना है। वे लोग जा चुके हैं, वे लोग जा चुके थे, तो इसमें बस सिर्फ हैज़ और हैव की जगह हैड लग जाएगा। जैसे उसने खा लिया था तो he had eaten. Okay friends, बहुत ही सिंपल है। जहां पर भी हैज़ और हैव है, पास्ट होने के बाद उसमें हम हैज़ और हैव की जगह पर हैड लगा देते हैं। बहुत ही सिंपल है। जैसे वे लोग जा चुके हैं तो वे लोग जा चुके थे या वे लोग चले गए थे, they had gone. मैंने यह फिल्म देख ली थी, I had watched this movie. Okay friends, अभी नेक्स्ट, मैंने आपको active to passive, passive to active बनाते वक्त बताया था, उसमें सारा वीडियो डाल चुका हूँ मैं एक्टिव पैसिव का। तो उसमें मैंने समझाया था आपको प्रेजेंट परफेक्ट टेंस और पास्ट परफेक्ट टेंस में भी हम हैज़, have और हैड का इस्तेमाल करते हैं। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में हैज़ have का इस्तेमाल करते हैं और पास्ट में have had का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, सेंटेंस के द्वारा समझते हैं हम। उसे गिरफ्तार कर लिया गया है, this is a passive sentences, passive voice है ये, तो इसमें भी हम हैज़ have का इस्तेमाल करते हैं। तो he has been arrested, he has been arrested. Okay friends, यहाँ पर भी हैज़ का इस्तेमाल हो रहा है, तो he has been arrested. कुर्सी बना दी गई है, the chair chairs have been made. Okay friends, ये पैसिव सेंटेंसेस है। अगर आपको पैसिव सेंटेंसेस का फॉर्मूला याद होगा तो आपको समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। मैं सिर्फ इस्तेमाल बता रहा हूँ हैज़ और हैव का। ओके फ्रेंड्स, बाकी सारा कुछ पढ़ा चुका हूँ मैं पहले ही। सभी लोग को निमंत्रित किया जा चुका है, सभी लोगों को, तो everybody Everybody has been invited, everybody has been invited. Okay friends, ये अभी हैज have का इस्तेमाल था। अब इसमें हम हैड कहाँ लगाएंगे, तो हैड उसे गिरफ्तार कर लिया गया था। अगर यहाँ पर हम था लगा देते हैं तो यहाँ पर हो जाएगा he had been arrested. Okay friends, कुर्सी बना दी गई थी, यहाँ पर अगर हम थी लिखते हैं तो the chairs had been made. Okay friends, सभी लोगों को निमंत्रित किया जा चुका था, तो everybody had been invited. Okay friends, अभी हैज और हैव का इस्तेमाल हम कुछ और भी तरह से करते हैं, जैसे क्रिया के रूप में, मीन्स वर्ब के रूप में, एज अ वर्ब। यहाँ पर मैंने आपको सिर्फ हेल्पिंग वर्ब के रूप में इस्तेमाल बताया है इन चीज़ों का, बट हैज और हैव का इस्तेमाल हम एज अ वर्ब कैसे करते हैं वो भी मैं आपको बता दिए देता हूँ। मैंने पास वाला बताया था, तो पास वाला में मैं एक कार रखता हूँ, ठीक है, या मेरे पास एक कार है, तो इसको हम हैज have से भी बना सकते हैं, इसमें हैविंग लगाकर, I am having a car, रख रहा हूँ, यहाँ पर होगा रखता हूँ, या मेरे पास कार है, तो यहाँ पर हम हैविंग का इस्तेमाल करते हैं। और क्या मैं आपकी बुक ले लूँ, क्या मैं आपकी बुक ले लूँ, तो may I have your book. अब यहाँ पर लेने के लिए हैव का इस्तेमाल किया गया है, तो आप कंफ्यूज मत होना कि यही लेना का तो टेक होता है, फिर यहाँ पर हैव कैसे आ गया। तो मैं अभी क्रिया means as a verb have का और हैज़ का इस्तेमाल बता रहा हूँ। एज अ वर्ब में हैज़ का इस्तेमाल नहीं होता, हैव का इस्तेमाल होता है। ठीक है फ्रेंड्स, जैसे मैं आठ बजे अपना नाश्ता करता हूँ, नाश्ता करता हूँ, तो यहाँ पर नाश्ता करने की बात आ गई, तो I have my breakfast at eight. Okay friends, मैं आठ बजे अपना नाश्ता करता हूँ, तो I have my breakfast at eight. यहाँ पर हम वर्ब के रूप में हैव का इस्तेमाल करते हैं। हैव का मतलब करना, लेना भी होता है, करना भी होता है, रखना भी होता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो तुम ये ले सकते हो, तो you may have this, have it, you may have it, तुम इसे ले सकते हो। ओके फ्रेंड्स, तो हैव का इस्तेमाल इस्तेमाल यहाँ पर सिर्फ यहाँ पर हम हैव का इस्तेमाल करेंगे, हैज़ का नहीं करेंगे। ओके फ्रेंड्स, लेने के लिए as a verb, as a verb has का इस्तेमाल नहीं होता, हैव का इस्तेमाल होता है। ओके फ्रेंड्स, ओके फ्रेंड्स, तो उम्मीद करता हूँ कि आपको आज का टॉपिक अच्छा लगा होगा और अच्छी तरह से समझ में आ चुका होगा कि हम हैज़ और हैव का इस्तेमाल कहाँ कहाँ करते हैं, किस तरह के सेंटेंसेस के लिए करते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो अब तक हमारा वीडियो देखने के लिए thanks, thanks a lot and धन्यवाद।